स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल विहारी फैमिली में साथियो मैं आज फिर से सौछमता प्रिच्छा के दृष्टी से 25 महत्पुर्ण प्रष्णों का सिट नंबर 10 लेकर आपके बीच हाजिर हूँ तो उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को दबा दे ताकि वीडियो का नोटिफिक्शन आपको समय प्राप्त हो जाए तो साथ को चलिए बिना देर किये हुए सुरू करते हैं पहला कोशन है इतिहास को कितने कालों में विभक्त किया गया है इतिहास को कितने कालों में विभक्त किया गया है तो इसका सही जबाब हो जाएगा तीन कालों में विभक्त किया गया है तीन कालों में भक्त क्या गया है प्राचीन नितिहास उसके बाद है मध्यकाली नितिहास और उसके बाद है आधुनी की नितिहास अगरा कुशन देखते हैं भारत के अंतिम वाइसराई कोन थे लाड मॉंट बेटन अगरा कुशन देखते हैं निमलखित में से कौन साथ सब्द भारतिय सम्मिधान की प्रस्थाबना में इले खित नहीं है तो इसका सही जवाब हो जाएगा संगिये सब्द अगला कोशन है निमलिखित में से भारत के पुर्वी तठपर इस्थित सबसे बड़ी लेगून जील कौन सी है पुलिकट, चिलिका, कुलेरू, किलीवेली तो सबसे बड़ी लेगून जील जो है वह है चिलिका जील अगला कोशन देखते हैं भारतिय संसत की कारवाई में सुन्न काल का अर्थ है उप्शन A, सत्र का प्रथम घंटा जब उप्शन B, जब विश्य साधिकार प्रस्ताव सुकिर्त होता है उप्शन C, पर्षन काल के पुर्व का काल और option D, पर्षन काल के ठिक पस्चात का काल तो सही जबाब हो जाएगा पर्षन काल के ठिक पस्चात का काल आगे देखते हैं निमिलखित में से कौन सा विधयक? राज सभा में पर्थम बार परस्तावित नहीं किया जा सकता है तो पहला है साधारन विधयक दूसरा है संविधानिक संसोधन विधयक तीसरा है राज पुर्णर गठन विधयक और चौथा यानि D है धन विधयक तो सही जबाब हो जाएगा धन विधयक धन विधयक को पर्थम बार में ही राज सभा में नहीं पेस किया जा सकता है उसको शर्परतम लोक सभाम किस किया जाएगा। अगला कोशन है, दैक आवस्यक अभयव नहीं है। और कलोरोविल 그리고 RNA, DNA का और कार्बोहाइड़रीड का। तो अगला कोशन ultrap 꺼ने धोनेवल्हेकometers कार्बोहाइड़रीड का आवस्यक अभयव नहीं है। प्रोटी, विटामीन, खनीज, उप्रोक्त सभी तो कार्वो हाइडरेड वसा प्रोटी, विटामीन, खनीज, उप्रोक्त सभी तो सही जबाब हो जाएगा उप्रोक्त सभी अगला कोशन के तरफ चलते हैं अगला कोशन है राइजोबियम में राइजोभीयम निमनि में से किन-किन पादपो की जरो में होता है चना, मटर, मूंग उपरोक्त सभी तो सही जबाब हो जाएगा उपरोक्त सभी अगला कॉशन दिखते हैं पउधे अपना भोजन किस द्оारा बनाते हैं? पतियों द्वारा, तहनियों द्वारा, जरों द्वारा, फूलों द्वारा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा पतियों द्वारा, पोधे जो है अपना भोजन जो है वह पतियों द्वारा मनाते हैं, अगला क्वेशन है सजीवो के सरीर की सुक्ष मिकाईयों को क्या करते हैं, शुक्ष मिकाई, सरीर की सुक्ष मिकाई उत्तक, कोसीका, अंग, अंग परमाली तो सही जवाब हो जाएगा कोसीका, सजीवों के सरीर के सुक्ष मिकाईयों को कोसीका कहते है अगला कॉशन है पौधे को किसकी मुख्य आपसकता होती है नाइट्रोजन, पोटेसियम, फासफोरस, उपरक्ष सभी तो पौधे को जो है इन सबों की जरुरत होती है अगला कॉशन है कार्बो हैड्रेड में क्या नहीं पाया जाता है अप्शन है कार्बन, हैड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन सही जवाब हो जाएगा नाइट्रोजन, नाइट्रोजन कार्बो हैड्रेड में नहीं पाया जाता है अगला कॉशन है वो सक पदार्थ हमारे लिए क्यों आपसक है अप्शन है सालरिक्सन रचना करने के लिए, विर्धी वो उर्जा परधान करने के लिए च्छतिकरस्ट भागो के रखरखाब के लिए उप्रोक्त सभी तो सही जवाब हो जाएगा उप्रोक्त सभी अगला कुश्चन है विश्व ओजोन दिवस कब मने आ जाता है 25 दिसंबर 21 अपरेल 16 सितंबर 30 जनवरी को तो सही जवाब हो जाएगा 16 सितंबर को विश्व ओजोन डिवस मने आ जाता है अगरा क्वेशन है यूनी सेफ का मुख्याले कहां है अप्सन देखेंगे जेनेवा, नियू यार्क, पेरिस, रूम तो यूनी सेफ का मुख्याले नियू यार्क है आगे देखते हैं, हाइड्रो क्लोरिक एसीड किस अंग में सरावित होता है आत्र, यकरित, अमासे, अगना से तो हाइड्रो क्लोरिक एसीड जो है, वह अमासे में सरावित होता है अगला क्वेशन है, इसकरवी रोग इस बिटामीन की नूनता से होती है, यानि कमी से होती है बिटामीन A, बिटामीन B, बिटामीन D, बिटामीन C तो सही जवाब होजाएगा, बिटामीन D अगला question है, सिंध्यू सब्गता से प्रात मुहरों में कौन से विड़िश की छाप मिलती है अप्सन है आम, पीपल, पारीजात, साल तो सही जवाब हो जाएगा पीपल अगला कोशन देखते हैं किसकी परसास निये परनाली की अदूईतिये विसेस्ता ग्राम स्वाइतता का अभिकास थी तो अप्सन है चेर, चोल, पांड, पल्लव तो सही जवाब हो जाएगा चोल बंस अगला कोशन है एलोवेरा एवं एलिफेंटा अस्थल किस काल के हैं तो परतिहार, चालुक्य, राष्टकूट, खोईसल तो एलोवेरा, एलोवेरा एवं एलिफेंटा गुफा जो हैं वह राष्टकूट काल के हैं अगला कोशन है वाय मनलिगे कारणों से पानी के नौ होने पर भी उसके दिखने के भ्रम को भ्रम को कहा जाता है यानि जब हम सरकों पर चलते हैं तो दूर में जब देखते हैं तो दूर में लगता है कि सरक पर पानी है जब नजदिक जाते हैं तो वहां पर वास्ता में पान अगला कोशन है जो लोग मात्र अपनी खपत के लिए प्रयाप्त किर्सी करते हैं और बाजार में विक्री के लिए नहीं उन्हें कहा जाता है यानि जो ऐसे किसान जो केबल अपने लिए खेती करते हैं उसको क्या कहा जाता है जिविका किर्सक जन जाती जैव किर्सक कुशन है कौन सा सब समुधायों के कई पीडियों में जमा प्रारम का सबसे अच्छा वर्णन करता है तो अप्शन है लोक ज्यान अनुभव दूरदर्सिता चतूरता तो सही जवाब हो जाएगा लोक ज्यान अगला कुशन है 2011 में भारत में जन संख्या का पर्तिवर किलो मीटर ओसत घनत्व था 325, 342, 312, 382, सही जवाब हो जाएगा 382 अगला है 2001 और 2011 की जनकन्ना के अनुसार भारत के किस राज में लिंगा अनुपात सबसे कम है तो अप्शन है पंजाब, हरियाना, राजस्थान, गुजरात सही जवाब हो जाएगा हरियाना तो इसके साथ ही 25 महतपुर्ण कोश्चनों का यह सेट समाप्त हुआ यह वीडियो आपको कैसा लगा कोमेंट में अवस्य बतावे कोई सलाह हो तो आप हमें कोमेंट में बता सकते हैं इस वीडियो में इतना ही अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद